हेलो बच्चा पार्टी, स्वागत है आपका एक नए लेक्चर में। और आज के लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे भैया 5.2, मतलब क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स की Exercise 5.2 के सारे क्वेश्चंस आज हम लोग कवर करेंगे। ठीक है, बहुत अच्छी तरीके से पिछले वाले वीडियो में मैंने इसका बेसिक बताया था, उसमें मैंने बहुत सारे फार्मूले बताए थे, मैंने कहा था उनको लर्न कर लेना, आपने लर्न कर लिया होगा। ठीक है, और भैया लर्न नहीं किए हो तो भैया उसको एक दो बार कम से कम पढ़ के ज़रूर फिर बैठिएगा इस क्लास को देखने के लिए। ठीक है, और अगर आपने पिछले वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो भैया एक काम करो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा playlist का। playlist link पर जैसे ही आप क्लिक करोगे वहाँ पर एक playlist खुल जाएगी, बहुत सारे videos, lecture number one, lecture number two, lecture number three आपको कंटिन्यूसली मिल जाएंगे। सारे के सारे लेक्चर्स देख करके आप सारे videos देख सकते हैं वहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से। ठीक है, तो जाइएगा, वेट मत करिएगा अगर आपने देखे नहीं है, अगर देखे हैं तो इस लेक्चर को देखिए ना। चलो हम आज की क्लास में लेक्चर नंबर ये जो भी है पता नहीं है, ठीक है, इसमें हम लोग Exercise 5.2 को कवर करने वाले हैं। चलो देखते हैं 5.2 क्वोशेंट रूल, चेन रूल और प्रोडक्ट रूल, ये आपको तीनों अगर पता है तो बहुत आसानी से इस लेक्चर को हम लोग फिनिश करेंगे। भैया एक्सरसाइज कौन सी है? Exercise 5.2 आज हम लोग पढ़ने वाले हैं और इसका मैंने पहला क्वेश्चन लिया है। पहले निर्देश आप पढ़िए क्या दिया है। प्रश्न 1 से 8 में x के सापेक्ष निम्नलिखित फलनों का अवकलन कीजिए। X के सापेक्ष अवकलन करना है इन सभी फलनों का। और भैया पहला फलन दिया गया है, आप fx से लिखना चाहें या y से लिखना चाहें, जिससे आपकी मर्जी हो लिख लीजिएगा। यहाँ पर हमने पहला फलन दिया है sine x square plus five, तो इस तरह से हमने यार लिख लिया। ठीक है, साइन ये दिया था हमने, इसको फंक्शन एक मान लिया, एफ एक्स मान लिया। अब इसका अवकलन करना है, मैंने बताया एफ एक्स का अवकलन को हम एफ डैश एक्स से लिखेंगे। अगर आपने y लिखा है तो y के अवकलन को x के सापेक्ष करते हैं तो dy by D x से लिख लेना, वो आपकी मर्जी है, नो प्रॉब्लम। यहाँ पर भैया लगाना क्या हमें चेन रूल आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर चेन रूल क्यों लगाएंगे मैंने पिछले वाले वीडियो में बताया था, नहीं पता है तो जरूर देखिए, playlist में मैंने लिंक playlist का दे दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है playlist का, जाइए देखिए। ठीक है, चलो यहां पर क्या करना भैया, साइन और ये पूरा हमने माना x, क्योंकि बेसिक फंक्शन है x, साइन x हमारे पास, तो साइन x पूरे दिमाग में ये क्या है, ये पूरा हमारा x है, तो साइन x की जगह पर क्या आ जाएगा, cos x। अवकलन क्या होता है साइन x का, cos x, इतना तो याद होगा ना। अब डायरेक्ट हम लोग करेंगे, ठीक है, पहले एक आधा अच्छा अच्छे का ऐसे कर लेते हैं। साइन x का अवकलन क्या होगा, cos x, तो ये बन जाएगा भैया cos x, x की जगह पर भैया जो है वही लिखेंगे।
साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स, लेकिन एक्स की जगह किसने ली थी, एक्स की जगह ली है एक्स स्क्वायर प्लस फाइव ने, तो एक्स स्क्वायर प्लस फाइव का दोबारा अवकलन अभी करना बाकी है, जो अभी हम अगली लाइन में करेंगे। ठीक है, ध्यान से देख रहे हो आप। अब यहाँ पर लिखा है कि लिखेंगे cos x square plus five, ऐसे ही एक्स स्क्वायर का अवकलन करिए तो आपको पता है टू एक्स, पाँच का अवकलन मैंने बताया था कोई भी कांस्टेंट नंबर होगा उसका अवकलन जीरो होगा, तो भैया ये हो गया जीरो, तो two x plus zero two x ही होगा, इसको हम पहले लिख देते हैं, तो टू एक्स इंटू में cos x square plus five, this is our answer. बस ये हमारा आंसर है। क्वेश्चन नंबर एक सॉल्व हो गया। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिएगा, और अगर समझ में नहीं आया थोड़ा सा रिपीट करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। एक दो क्वेश्चंस और आगे देखिएगा, समझ में आ जाएगा। हम बढ़ते हैं आगे। क्या यार स्पीड में बोल गए। Question number two, question number two क्या है, हमारे पास एक फंक्शन है, अब की बार हम वाई से लिख लेते हैं, ठीक है। फंक्शन है भैया कॉस साइन एक्स। ऐसा ना सोचना कहीं पर साइन एक्स से वाई से लिख रहे हैं, कहीं पर एफ एक्स से लिख रहे हैं, ये क्या सिस्टम है, ऐसा तो नहीं है लिखा ही जाता ना। जिसमें आपका मन हो वो लिख लें, वाई लिखना है वाई लिख लो, एफ एक्स में लिखना है एफ एक्स लिख लो। वाई के अवकलन को हम लोग क्या लिखेंगे, d y by d x. Chain rule फिर इसमें लगना भैया। देखो कॉस एक्स, एक्स की जगह साइन एक्स ने ली है, बस यही तो पता है ना। कॉस एक्स, कॉस एक्स का अवकलन क्या होता है, याद है क्या, याद किया था। कॉस एक्स का अवकलन होता है भैया माइनस साइन एक्स। क्या, माइनस साइन एक्स, एक्स की जगह पर भैया एक्स ना लिख देना, साइन एक्स एक्स की जगह ले रहा है तो साइन एक्स ही लिखना। कॉस एक्स का अवकलन माइनस साइन एक्स हो गया, लेकिन एक्स की जगह किसने ली थी, साइन एक्स ने ली थी, तो साइन एक्स का अवकलन हमें दोबारा करना पड़ेगा अभी, ठीक है। तो साइन एक्स का अवकलन अभी हम दोबारा करते हैं अगली लाइन में, तो ये बनेगा माइनस का sine sine x, sine sine x और इंटू में साइन एक्स का अवकलन आपको याद है कि नहीं, कॉस एक्स होता है तो कॉस एक्स, तो ये हमारा हो गया आंसर में कॉस एक्स पहले लिख दिया, इंटू में साइन साइन एक्स, आप जैसे आ, आगे पीछे लिख सकते हैं उसमें नो प्रॉब्लम। ये हमारा आंसर हो गया। कोई दिक्कत है नहीं, दिक्कत होनी चाहिए, बहुत इजी तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ। पहले मैंने सारे रूल्स आपको बताए हैं, अगर आपने रूल्स नहीं देखे होंगे तो भैया दिक्कत तो जरूर होगी, इसलिए हम कह रहे हैं पिछले वाले वीडियोस को जरूर देखिए, और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है playlist का, वहां पर पिछला वाला जस्ट video देख लेना, ठीक है। Exercise 5.2 आपको अच्छे से तभी समझ में आएगी, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर थ्री की कहानी शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री में एक फंक्शन दिया है sine of a x plus b, यही दिया ना, ए एक्स प्लस बी। इसमें भी भैया लगाना है प्रोडक्ट रूल, भैया लगाते हैं D, sorry D, product rule कहाँ से आ जाएगा, एक ही फंक्शन है भैया, एक्स की जगह ए एक्स प्लस बी ले रहा है, तो यहाँ पर भी चेन रूल लगाएंगे। साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, कॉस एक्स, तो लिख दीजिए भैया कॉस एक्स, एक्स की जगह पर आप एक्स ना लिखना, जो है वही लिखना।
साइन एक्स का cos x, sine A x plus B का cos A x plus B, but x की जगह किसने ली, ए एक्स प्लस बी ने, तो ए एक्स प्लस बी का दोबारा अवकलन अभी हमको करना है, ए एक्स प्लस बी का अवकलन दोबारा करना है, करते हैं तो cos A x plus B into में ए एक्स का हो जाएगा केवल ए। अब क्यों? क्योंकि x का अवकलन वन होता है भैया, हमने बताया था x का अवकलन वन होता है। और याद रखिए एक बात, अगर किसी भी फंक्शन जिसमें x है उसके साथ में कोई दूसरा वैल्यू अगर कांस्टेंट आता है तो उस कांस्टेंट का अवकलन छोड़ करके केवल इसका अवकलन करेंगे। ऐसा नहीं है कि फाइव साइन एक्स है तो फाइव का अवकलन कर दिया जीरो, साइन एक्स का कर दिया कॉस एक्स, तो ये बन गया जीरो, पाप लगेगा आपको, ठीक है। ऐसा नहीं करना है, जिसमें x है उसमें x वाले टर्म का ही अवकलन करना है, उसमें कांस्टेंट को वैसे ही लिखा रहने देना है। तो यहाँ पर फाइव को ऐसे लिखा रहने दें कि कॉस एक्स हो गया, साइन एक्स का कॉस एक्स, तो आंसर आएगा फाइव कॉस एक्स। ऐसे तो यार सबका तुम जीरो कर दोगे, ठीक है। तो ये फाइव कॉस एक्स इसका आंसर आएगा। तो ऐसे ही, लेकिन जिसमें एक्स है ही नहीं उसमें केवल एक केवल कांस्टेंट है तो वहां पर उसका अवकलन जीरो करना है। जैसे अगर मैंने दे दिया, अरे यहाँ पर देख लो यार, यहाँ पर ए एक्स है तो x का अवकलन करेंगे, a को नहीं, तो x का अवकलन एक होता है, एक कर दिया, ठीक है, और a का नहीं किया। लेकिन इसमें x नहीं है तो इसमें तो b का करना ही होगा, कांस्टेंट का करना होगा, और जब कांस्टेंट का करना पड़े तो उसका जीरो होता है, ठीक है। तो ये भैया ए वन जा ए, देखो ए का पाड़ा मालूम है, ए वन जा ए, और ए में जीरो जोड़ोगे तो ए ही रहेगा, तो ए शुरुआत में लिख देते हैं, इनटू में cos of A x plus B, ठीक है ना। ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। बहुत इजी इजी क्वेश्चंस हैं, आप झटके में लगा देंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं भैया। y बराबर दिया है सेक, सेक और टेन रूट एक्स। कितना अच्छा है सवाल, बहुत अच्छा है, ध्यान से देखिए। एक ही लाइन में कर दें क्या, कर दें क्या, एक ही लाइन में कर दें। चलो देखो, dy by D x, ठीक है, सेक ये पूरा एक्स, सेक एक्स का क्या होगा, sec x into tan x. Sec x का अवकलन याद करिया, याद किया, याद करके आओ। सेक एक्स का अवकलन होता है sec x into tan x, तो यहाँ पर सेक एक्स, एक्स मतलब टेन रूट एक्स, ये हो गया sec x into tan x, tan x, x का मतलब है टेन रूट एक्स। तो भैया सेक एक्स का अवकलन होता है sec x into tan x, ठीक है। अब एक्स की जगह ली थी टेन रूट एक्स ने, तो टेन रूट एक्स का फिर करेंगे, अब लिखते नहीं, डायरेक्ट कर रहे हैं एक ही लाइन में, एक ही लाइन में सब खत्म, ठीक है। टेन रूट एक्स का अवकलन करना है भैया, तो टेन एक्स का अवकलन होता है, टेन एक्स का पता है, टेन रूट एक्स का थोड़ी पता है। इसका मतलब फिर ये टेन एक्स की जगह रूट एक्स ले रहा है, रूट एक्स एक्स की जगह ले रहा है, वो बाद में फिर करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले समझिए, टेन एक्स का अवकलन होता है सेक स्क्वायर एक्स, क्या होता है, sec square x, x की जगह पर रूट एक्स। अब रूट एक्स ने अभी एक्स की जगह ली थी, इसलिए रूट एक्स का फिर करिए गुणे में। रूट एक्स का अवकलन याद करवाया है मैंने, मैं लिखूंगा नहीं, डायरेक्ट करूंगा। रूट एक्स का अवकलन याद करवाया था one upon two root x. Okay, तो ये भैया हो गया हमारा आंसर, यही है हमारा आंसर। लिख दो आप, सही से लिखना चाहते हो तो sec tan root x, tan tan root x, sec square root x और सबके बटे में टू रूट एक्स। बस यही आंसर है यार, इसमें क्या सही से लिख लिया, सेम ही तो है, कोई दिक्कत नहीं है। एक लाइन में करके दिखा दिया भैया। एक बार फिर समझो इसे, फिर समझो मैंने क्या बोला, फिर समझो। Y equal to sec x, मैंने सबसे पहले क्या माना, रेड वाला कहाँ गया यार, सबसे पहले क्या माना, इसको मैंने पूरा x माना, तो sec x का हो गया sec x into tan x. Okay, sec x का sec x into tan x, लेकिन जिसको x माना था उसका दोबारा करना होगा, तो tan रूट एक्स का दोबारा करना होगा। लेकिन tan रूट एक्स का थोड़ी हमको पता है, बेसिक फंक्शन tan x का पता है, tan x का sec स्क्वायर x होता है। इसका मतलब है अभी ये फिर x की जगह ले रहा है इसमें tan x, tan x का sec स्क्वायर x, लेकिन x की जगह अभी किसने ली थी, रूट एक्स ने, तो फिर रूट एक्स का तीन बार करना पड़ा, हमें तीन बार किया है अवकलन, रूट एक्स का फिर हुआ तो one upon two root x. बात समझे? इस तरह से ये चेन बनती चली जाती है, चेन बनती चली जाती है, इसीलिए तो इसको चेन रूल कहते हैं। ठीक है, चलो तो ये मेरे ख्याल से अब आप समझ गए होंगे। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं, नहीं समझो फिर थोड़ा सा पीछे जाओ, फिर दोबारा देखो इस वीडियो को, वीडियो को क्या, इस क्वेश्चन को केवल थोड़ा सा बैक जाओ बीस तीस सेकंड और समझो बार बार बारीकी से, इधर उधर दिमाग रखोगे भैया समझ में नहीं आएगा। ठीक है, दिमाग पूरा यहीं पर होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर पाँच में लिख रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर पाँच, यार इधर बुक रखो, हाँ क्वेश्चन नंबर पाँच क्या दिया है भैया, दिया है sine of A x plus B upon में cos of C x plus D. ये भैया अवकलन है यार, ये है, इसका हमें अवकलन करना है। ठीक है, करते हैं करते हैं करते हैं करते हैं भैया, कैसे करोगे ध्यान से देखिए। dy by D x, इसमें क्या करोगे, कोशिएंट रूल लगा लो, कोशिएंट रूल लगा लो, हर और अंश वाला बताया था कल, नहीं पता है देखो जाके वीडियो पिछले वाला। ठीक है भैया, हर नीचे अंश ऊपर, ठीक है, तो हर को ऐसे ही नोट कर देते थे, cos c x plus d ऐसे ही नोट हो गया, इनटू में अंश का अवकलन कर, मैं लिखूंगा नहीं डायरेक्ट करता हूँ, साइन एक्स का अवकलन, अंश का अवकलन साइन एक्स, भैया ये एक्स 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 की जगह ये ले रहा अभी, तो साइन एक्स का अवकलन कॉस एक्स, कॉस एक्स, ठीक है, एक्स की जगह जो ले रहा था उसका दोबारा कर दो भाई ए एक्स, तो ए एक्स का ए हो जाएगा, एक्स का तो वन ही हो जाएगा, और बी कांस्टेंट है उसका जीरो हो जाएगा। समझ पाए? समझो, हर ऐसे लिखा, अंश का अवकलन करना था तो अंश साइन और इसको पूरा एक्स माना तो साइन एक्स का कॉस एक्स, लेकिन लेकिन ये जो एक्स जिसने एक्स के जगह ली थी उसका दोबारा किया तो ए ऐसे रहेगा, एक्स का वन हो जाएगा तो ए इंटू वन वन ही रह जाएगा, बी का जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया भैया हर इंटू अंश का अवकलन माइनस अंश, अंश ऐसे लिखिए भैया sine A x plus B तो ऐसे लिख दो। अब की बार हर का अवकलन करिए, कॉस और इसको एक्स पूरा मान लीजिए तो कॉस एक्स का minus sine x C x plus D, लेकिन जिसको एक्स माना इसको, इसका दोबारा करिए तो सी एक्स प्लस डी का सी हो जाएगा, एक्स का वन और डी का जीरो, उसी प्रकार से। और अपान में भैया पूरे का होल स्क्वायर, नीचे वाले का हर का स्क्वायर, हर का स्क्वायर मतलब cos C x plus D का स्क्वायर, ओके। तो ये क्या बनेगा भैया, ए बाहर लिख दें क्या, ए, फिर लिखेंगे cos A x plus B into cos C x plus D minus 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 plus बन जाएगा यार, यहाँ भी माइनस है, ठीक है, प्लस सी आगे लिख दो sine A x plus B into sine C x plus D और अपान में, अपान में इसको लिख सकते हो cos square C x plus D, ठीक है। आप यहीं पर इसका आंसर छोड़ सकते हैं, कोई गलत नहीं करने वाला। अगर आपके एक्सरसाइज में आंसर मिलान नहीं हो पा रहा है तो आप आगे बढ़ सकते हैं। आगे बढ़ करके आप क्या कर लोगे भाई, इसको अलग अलग बटे कर दोगे ज़्यादा से ज़्यादा, और क्या कर पाओगे वो आपकी मर्जी, आप कैसे इसको लेते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप कर सकते हो A, A x plus B और सी एक्स प्लस डी के बटे में जब ये आएगा तो एक बार सी एक्स प्लस डी तो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बचेगा, cos A x plus B और नीचे बचेगा कॉस का सी एक्स प्लस डी, क्योंकि एक बार cos C x plus D cancel out हो चुका होगा। इसी प्रकार यहाँ पे आइए आप, C sine A x plus B ऐसे लिखोगे, sine C x plus D और अपान में भैया यहाँ पर रहेगा cos square C x plus D, यहाँ पर कॉस थोड़ी कट जाएगा साइन के साथ में, ठीक है। तो ये क्या बनेगा, ए साइन, देखो ये कॉस एक्स है तो cos A x plus B और वन अपान कॉस को सेक लिख सकते हो, तो ये बन गया sec C x plus D. वो लोग सोच रहे होंगे यार कॉस कॉस काट क्यों नहीं रहे, यार ये सी एक्स प्लस डी है, ये ए एक्स प्लस बी है, इसलिए नहीं कटेगा ये, ठीक है। प्लस सी, यहाँ पर देखो क्या लिखोगे, sine A x plus B, देखो साइन के बटे में कॉस आएगा तो टेन बनेगा, तो इसको यहाँ पर लिख देंगे tan C x plus d, लेकिन स्क्वायर था, एक बार कॉस बचेगा उसको हम सेक भी बना देंगे, sec c x plus d. तो ऐसे भी आप आंसर लिख सकते हैं, आपकी मर्जी है आप आंसर को कैसे लिखना चाहते हैं। अभी c x plus d, sec c x plus d आप कॉमन लेना चाहते हैं तो कॉमन भी ले सकते हैं, आप कैसे लिखते हैं वो आप पर डिपेंड है, आप कर लेना अपने हिसाब से। यहाँ पर भी छोड़ोगे आंसर कोई गलत नहीं आपका कहेगा, ठीक है। हम बढ़ते हैं आगे, ये समझ में आ गया है, स्क्रीनशॉट लीजिए, हम बढ़ते हैं आगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव हो गया भाई। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स की कहानी शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या दिया है भाई? क्वेश्चन नंबर सिक्स में y इक्वल टू क्या दिया गया है, फंक्शन दिया है cos x cube, एक अलग फंक्शन है, और आगे दिया है sin स्क्वायर x की पावर फाइव, ये एक अलग फंक्शन है, ठीक है। तो दो फंक्शन है तो इसका मतलब इसमें हम प्रोडक्ट रूल का इस्तेमाल करने वाले हैं, लेकिन थोड़ा सा अच्छी तरीके से। इसको हम क्या लिखेंगे, cos x का क्यूब, ठीक है, x का क्यूब इंटू में इसको हम ऐसे लिखेंगे sin x की पावर फाइव का होल स्क्वायर, इस तरह से, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखिए, ये फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया। करो, पहले वाले का अवकलन कर दो, cos x का अवकलन होता है माइनस का sin x, x की जगह पर x क्यूब है, लेकिन x की जगह जिसने ली है उसका दोबारा तो करना ही पड़ेगा, तो x क्यूब का दोबारा क्या होगा, तीन नीचे आएगा, घात में एक कम हो जाएगा, दो, ठीक है। तो ये भैया साइन cos x cube का अवकलन हो गया minus sine x cube into में थ्री एक्स स्क्वायर, क्योंकि दोबारा करना पड़ा। और फर्स्ट का अवकलन कर दिया, सेकंड वाले को ऐसे ही नोट कर दो, सेकंड वाला क्या है, साइन, ऐसे लिख दो यार, साइन स्क्वायर एक्स की पावर फाइव, ठीक है। प्लस लगाओ, प्लस लगाया। अब की बार सेकंड का अवकलन करना है तो सेकंड का अवकलन करोगे तो इसको आप x मानिए जरा, इसको जब आप x मानोगे तो x का स्क्वायर, x स्क्वायर का अवकलन टू एक्स हो जाएगा, टू एक्स, x की जगह पर x, सॉरी x की जगह पर sine x power five, okay, x square two x, two x मतलब टू साइन एक्स पावर फाइव, ठीक है। अब जिसको x माना था इसका करिए, साइन x की पावर फाइव का करिए, तो साइन x का तो आपको पता है cos x होगा, लेकिन x की जगह फिर x पावर फाइव ने ली थी तो x पावर फाइव का दोबारा होगा भैया फाइव एक्स की पावर फोर, फाइव नीचे आएगा, x पावर एक कम हो जाएगा, चार बचेगा। तो ये इसका हो गया, और इसको अभी ऐसे ही नोट करना बाकी है, cos x क्यूब नोट करना बाकी है। तो ये हो गया फर्स्ट का अवकलन, यहां से यहां तक फर्स्ट का अवकलन, ध्यान से देखो, यहां से यहां तक हुआ इसका अवकलन, फिर इसको ऐसे नोट कर दिया, फिर यहां से लेकर के यहां तक हुआ इसका अवकलन, फिर इसको ऐसे नोट कर दिया। बात क्लियर है? अब इनको आप एक ही में मिला करके लिख दो, आपकी मर्जी आप कैसे लिखना चाहते हो। ये प्लस वाला है, इसको पहले लिख दो, बाद में इसको लिख दो, आपकी मर्जी। इसको लिख दो दो पंचे दस एक्स के घात चार, ठीक है, दस एक्स की पावर फोर, टू फाइव जा टेन एक्स पावर फोर। अब इनको ऐसे लिख दो मिला करके, साइन एक्स की पावर फाइव कॉस एक्स की पावर फाइव इंटू में कॉस एक्स की पावर थ्री। आप चाहो तो ऐसे लिख दो, आप चाहो तो इसका डो लेके two sine A into cos B या फार्मूला बना सकते हो साइन टू एक्स का, तुम्हारी मर्जी है। अभी उसको लिखा है, इसको लिखना बाकी है, माइनस में लिखिए भैया, यहाँ पे क्या लिखोगे थ्री एक्स स्क्वायर, साथ में लिखोगे साइन एक्स क्यूब इंटू में sine square x power five, ठीक है। तो इस तरह से आप इसको लिखोगे और मेरे ख्याल से आपको समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। आप इनको और अभी मिलाना चाहते हो तो मिला सकते हो, लेकिन मैं नहीं मिला रहा, यहीं पर छोड़ रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह से हम आंसर दे सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत आसानी से आप सीख पा रहे होंगे, बस आप प्रैक्टिस की ज़रूरत है। अगर आपको लग रहा है कठिन है, कठिन नहीं है, प्रैक्टिस की ज़रूरत है भैया, अपने आप लगाओ, एक से दो बार लगाओ, जो सवाल आपको कठिन लगे बस उसके पीछे पड़ जाओ, दो तीन बार इसको लगा दो, सरल लगने लगेगा, ठीक है। बस ये फंडा अपनाओ भैया, इंटर की मैथ हलवा है हलवा, ठीक है, खा जाओगे बिना दांतों के। चलो देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की कहानी हम शुरू करते हैं भैया। Y is equal to क्या है, टू रूट के अंदर है भैया कॉट एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसको कर लेते हैं, क्या हो जाएगा d y by d x, two का तो करना नहीं है भाई। अब रूट और इसको देखो x मान लो आप, किसको, इसको पूरा x मान लो, तो रूट x का क्या होता है, मैंने याद करवाया था, रूट x का होता है one upon two root x, तो one upon two root x, x की जगह पर भैया कॉट एक्स स्क्वायर ही लिखोगे, लेकिन जिसने x की जगह ली है उसका दोबारा करोगे तो कॉस कॉट एक्स स्क्वायर का दोबारा होगा, तो कॉट एक्स का पता है, कॉट एक्स स्क्वायर का थोड़ी, कॉट एक्स का क्या होता है, कॉट एक्स का होता है माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, क्या होता है, अब की बार एक्स किसको मान रहे हो, ये इसको हमने एक्स माना भी, ठीक है, तो minus cosec square x, minus cosec square x, x की जगह पर एक्स स्क्वायर, ठीक है। लेकिन एक्स अभी इसको माना था तो इसका एक्स स्क्वायर का फिर करो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, ठीक है, हो गया काम खत्म, हो गया काम खत्म। ये दो से ये दो खत्म हो जाएगा, ठीक है, क्या बचेगा d y by d x equal to दो और ये माइनस माइनस टू एक्स भी बचा एक्स, और ऊपर क्या बचा कॉसेक स्क्वायर एक्स स्क्वायर, और अपान में क्या बचा रूट में कॉट एक्स स्क्वायर, और बस ये हमारा आंसर है। बहुत इजी है, बहुत इजी है, बस समझो। मैंने क्या किया, टू ऐसे लिखा, रूट एक्स का one upon two root x into में कॉट एक्स स्क्वायर का minus cot cosec square x square, ठीक है, एक्स स्क्वायर का दोबारा टू एक्स, बस चेन रूल इस्तेमाल करना है। मैंने बताया था चेन रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे पूरी बुक में भैया जब तक ये कैलकुलस चलेगा तब तक काम आने वाला है, डस्टर ना गिराओ यार। चलो बढ़े, ओके।
देखिए भाई अगला क्वेश्चन आठवां, क्वेश्चन नंबर एट क्या दिया है, y equal to cos of root x, इस तरह से दे दिया यार, कितना सरल क्वेश्चन है। करिए आप, क्या करेंगे, dy by d x, cos x का क्या होता है, cos x का होता है भैया माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन एक्स लिखिए आप, लेकिन x की जगह किसने ली, रूट एक्स ने, तो रूट एक्स का दोबारा कर दीजिए गुणे में one upon two root x. Root x का क्या होता है याद करवाया था, one upon two root x, बस हो गया, माइनस साइन रूट एक्स और अपान में टू रूट एक्स, यही हमारा आंसर है। यार दो लाइन में आंसर आ रहा है, इसको आप कठिन कहोगे तो किसको सरल कहोगे भैया, इंटर में यार ये क्वेश्चंस मिल रहे हैं, समझ लो सबसे सरल क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन बचा, और ये है एक अलग प्रकार का क्वेश्चन, इसको भी हम आपको समझाएंगे, टेंशन मत लीजिएगा, मैं आपको अच्छे समझाऊंगा। भैया बताया, सिद्ध कीजिए कि फलन f x x minus one mod के भीतर है, x बराबर एक पर अवकलित नहीं है, x बराबर एक पर यह फंक्शन अवकलित नहीं है, ये हमको प्रूव करना है। अब जरा ध्यान से देखिए, ये x बराबर एक पर अवकलित नहीं है, इसको अगर हम प्रूफ करें तो कैसे प्रूफ करेंगे, ध्यान से समझिए। देखो अवकलित मतलब डिफरेंशिएबल नहीं है, ये डिफरेंशिएबल है या नहीं है, जैसे हम लोग Continuity चेक करते थे कि एक कोई फंक्शन कंटिन्यूअस है या नहीं है, इसी प्रकार यहाँ पर अवकलित है या नहीं है, डिफरेंशिएबल है या नहीं है, ये हमें चेक करना है। तो जैसे Continuity के लिए हम लोग L H L, R H L और एफ ऑफ सी चेक करते थे, तीनों इक्वल आने चाहिए थे, तभी एक डिफरेंस कंटिन्यू होता था, अदरवाइज नहीं होता था। नहीं देखा है तो भैया देखो जाके, playlist का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। यहाँ पर differentiability चेक करनी है तो differentiability कैसे चेक करेंगे, इसके लिए भी L H D R H D निकालना होगा। एल एच डी मतलब left hand derivative, right hand derivative, दोनों निकालिए, दोनों इक्वल आता है तो डिफरेंशिएबल है, अदरवाइज डिफरेंशिएबल नहीं है। अब चेक करते हैं भैया इसका फॉर्मूला क्या होता है एल एच डी और आर एच डी का, मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। differentiability जब भी चेक करना हो तो भैया एल एच डी का सूत्र मैं आपको लिख रहा हूं यहाँ पे, limit limit h approaches zero f of c minus h minus में f of c upon minus h, ये है भैया एल एच डी का सूत्र। इसी प्रकार आर एच डी का सूत्र क्या है, तो आर एच डी का सूत्र भैया है हमारे पास limit h approaches zero f of c plus h minus में एफ ऑफ सी अपान में प्लस का एच, यहाँ माइनस एच यहाँ पर प्लस एच, ये दोनों फार्मूले नोट कर लीजिए। एल एच डी के लिए फार्मूला है, आर एच डी के लिए फार्मूला है। अब हम L H D R H D दोनों निकालेंगे, दोनों अगर सेम आएगा तो डिफरेंशिएबल है, अदरवाइज ये डिफरेंशिएबल नहीं होगा। और हमें चेक करना है कोई भी पॉइंट सी क्या है, जिस पॉइंट पर हमें चेक करना है, जैसे इसमें दिया है क्वेश्चन नंबर नाइन में x इक्वल टू वन पर अवकलित नहीं है, तो सी का मतलब यहाँ पर वन है, ठीक है। चलो नोट कर लिया, चलो देखते हैं, यहाँ पर ध्यान से देखो भाई, Question number nine, question number nine क्या दिया है, सिद्ध कीजिए कि फंक्शन एफ एक्स जो है वो mod of x minus one है। ये x इक्वल टू वन पर हमें चेक करना है डिफरेंशिएबल है या नहीं है। तो सबसे पहले इस फंक्शन को डिफाइन कर देते हैं। मैंने बताया था कैसे डिफाइन करते हैं फंक्शन को, कैसे डिफाइन किया जाता है ये जरा समझिए। मैंने एक बात बोली थी कि मॉड ऑफ x का मतलब ये माइनस एक्स भी होता है और प्लस एक्स भी होता है। माइनस एक्स कब होता है? जब इसके भीतर वाला वैल्यू माइनस का आ रहा हो। प्लस एक्स कब होता है? जब भीतर वाला वैल्यू प्लस का हो। अब जरा ध्यान से देखना, अगर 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 यहाँ ये मतलब मैं ऐसे बता देता हूँ यार, माइनस एक्स कब होता है? जब एक्स का वैल्यू कैसा हो, लेस देन जीरो हो, और जब एक्स का वैल्यू ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो हो तब प्लस का होता है, यही होता है ना। तो यहाँ पर आप देख लीजिएगा mod of x minus one, x जगह पर ये ये भैया माइनस का भी x माइनस वन हो सकता है, प्लस का भी x माइनस वन हो सकता है। ये कब होगा? जब x माइनस वन का वैल्यू लेस देन जीरो होगा, मतलब x का वैल्यू लेस देन वन होगा, ये कंडीशन बनी। और ये कब होगा? जब x मतलब यहाँ पर x minus one is greater than और इक्वल टू जीरो हो, मतलब x is greater than equal to one हो, ठीक है। तो ये हम कंडीशंस यहाँ पर लिखते हैं भैया, इस तरह से पर, परिभाषित करते हैं। माइनस एक्स माइनस वन कब? If x is less than one, और ये x माइनस वन प्लस का रहेगा if x is greater than और इक्वल टू वन। ये फंक्शन डिफाइन हो गया, जैसे हम लोग Continuity में देखते थे डिफाइंड फंक्शन, वैसे ही हो गया। अब इसको हमें कर लेना है सॉल्व। ये समझ गए ना, देख लीजिए, थोड़ा सा पीछे करके दोबारा देख लीजिए, समझ में ना आया हो। अब इसको हमें क्या करना है, L H D R H D check करना है भैया। एल एच डी चेक करें, L H D, L H D, okay क्या कर देते हैं यार, एल एच डी क्या होता है भैया सूत्र, limit h approaches zero f of c minus h, c यहाँ पर वन है, x इक्वल टू वन पर चेक करना है, तो c यहाँ पर वन माइनस एच माइनस में एफ ऑफ वन अपान में माइनस एच, ये फॉर्मूला है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करेंगे, f of one minus h का मतलब है जो फंक्शन है एक से कम के लिए है, और एक से कम के लिए जो फंक्शन है उसमें हमें लिखना क्या है, वन माइनस एच लिखना है, तो लिख देते हैं वन माइनस एच, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा लिखेंगे हम x approaches h approaches zero, function एक से कम के लिए ये वाला है, माइनस एक्स, एक्स की जगह पे क्या लिखना है वन माइनस एच, और ये माइनस वन, और माइनस ये लगाइए एफ ऑफ वन, मतलब एक्स की जगह पर वन रखना है, डायरेक्टली वन रखना है, तो माइनस और ये वाला माइनस तो माइनस माइनस प्लस बन जाएगा, ये वाला माइनस एक तो फार्मूला का, और एक माइनस ये वाला रखेंगे तो minus minus plus f of one, x की जगह पर वन रखिए, वन माइनस वन अपान में माइनस का एच, माइनस का एच, ओके, यहाँ तक हो गया। इसके बाद में आप क्या करोगे, लिमिट एच अप्रोचेज जीरो, यहाँ पर भैया वन से वन कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पर माइनस वन माइनस बचा, यहाँ पर माइनस एच मिला, माइनस माइनस प्लस का एच हो जाएगा ऊपर, ये वन से वन जीरो हो जाएगा तो उससे मतलब नहीं है, केवल आपका एच बचा और नीचे माइनस एच बचा। एच से एच कैंसिल आउट करोगे माइनस का वन आएगा भैया, ये आंसर वन आया। इसके बाद में आप आर एच डी चेक करिए, R H D, R H D कैसे चेक करोगे, लिमिट एच अप्रोच जीरो, मैंने फार्मूला बताया है, f of one plus h minus में एफ ऑफ वन अपान में एच, यही हो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, limit h approach zero, one plus h मतलब एक से अधिक के लिए फंक्शन है ये, एक्स माइनस एच, एक्स की जगह पर लिखना है वन प्लस एच, तो one plus h minus one और माइनस का एफ ऑफ वन की जगह पे क्या लिखोगे, एक्स की जगह पर वन रख देना है, तो वन माइनस वन अपान में एच, ठीक है। तो ये बन जाएगा भाई आपका माइनस माइनस प्लस खत्म हो जाएगा, limit h approach zero, h बचेगा, ये तो जीरो हो जाना है, तो एच अपान एच ये भी इक्वल टू वन आया, बट ये माइनस वन आया था, ये प्लस का वन आया है। L H D R H D दोनों इक्वल नहीं आए हैं, देख पा रहे हैं ना, L H D is not equal to R H D, इसलिए हम क्या कहेंगे, यह फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है at x equal to one. तो लिखेंगे f x is, f x is not differentiable, not differentiable at x equal to one. X equal to one पर यह फलन अवकलित नहीं है, और यही हमको प्रूफ करना था। क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कहा गया था, सिद्ध कीजिए फंक्शन ये जो है वो x इक्वल टू वन पर अवकलित नहीं है, ये प्रूफ करना था और हमने प्रूफ कर दिया है, इसका L H D R H D equal नहीं आ रहा है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आप ये समझ गए होंगे। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन को लेते हैं और इसको भी सॉल्व करते हैं। एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है ये, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर टेन में भी यही चेक करना है आपको, differentiability भी चेक करना है। यहाँ पर दिया है सिद्ध कीजिए कि महत्तम पूर्णांक फलन, महत्तम पूर्णांक फलन मतलब f x equal to greatest integer x. मैंने इसकी कहानी बताई थी भैया, ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स का मतलब क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या दिया है, where x is greater than zero and less than three, ठीक है, और x इक्वल टू वन तथा x इक्वल टू टू पर अवकलित नहीं है। हमें प्रूव करना है कि ये जो फंक्शन है वो x इक्वल टू वन और x इक्वल टू टू इन दोनों जगह पर अवकलित नहीं है, मतलब डिफरेंशिएबल नहीं है। इसमें भी L H D R H D equal नहीं आना चाहिए। अब एक काम करते हैं, इसमें से एक हम चेक कर देंगे, दूसरे को आप लोग चेक करेंगे। मैंने ये बताया था ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के बारे में पिछले वाले वीडियोस में भैया जरूर देखो वीडियोस, ठीक है, तभी आप इसको समझ पाओगे, ठीक है। चलो देखते हैं यहाँ पर हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम एट x इक्वल टू वन पर चेक करने वाले हैं, टू पर आप लोग चेक कर लेना। यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहले इसका हम एल एच डी निकालेंगे। एल एच डी के लिए फॉर्मूला क्या है, लिमिट एच अप्रोचेज जीरो, ठीक है, f of one minus h minus में एफ ऑफ वन अपान में माइनस एच, यही फार्मूला होगा, ठीक है। Limit h approaches zero f of one minus h, जहां पर एक्स है वहां पर वन माइनस एच रखिए, ग्रेटेस्ट इंटीजर के अंदर भैया वन माइनस एच और माइनस में एक्स की जगह पर वन रख दीजिए तो वन अपान में माइनस एच। अब जरा बताइए, अब जरा बताइए कि अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर के भीतर 0.999 हो तो इसका आंसर क्या आएगा, जीरो ही तो आएगा, जीरो ही तो आएगा। मैंने बताया था जो दो संख्याओं के बीच में होता है उनमें से छोटी वाली संख्या लेते हैं, तो ये किसके किसके बीच में है, जीरो और एक के बीच में ये संख्या पड़ती है, तो इसमें से छोटा वाला क्या है, इंटीजर जीरो है, तो यहाँ पर जीरो लेंगे। तो वन माइनस एच का मतलब है एक से थोड़ा कम, और एक से थोड़ा कम आएगा तो मान लिया इस तरह का कोई वैल्यू होगा तो इसमें जो ग्रेटेस्ट इंटीजर से बाहर हम जब निकालेंगे तो इसका आंसर क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो वन माइनस एच, एच मतलब थोड़ा वन से कम हो गया, और जैसे ही वन से थोड़ा सा भी कम होगा तो भैया इसका आंसर क्या आएगा, इसका जो वैल्यू आएगा वो जीरो निकल करके आएगा, क्योंकि ये 0.99 के करीब होगा तो ये क्या आ जाएगा, जीरो, और माइनस में वन का ये तो इंटीजर है तो इसका तो वन ही निकल के आएगा, अपान में माइनस एच है, ठीक है। तो यहाँ पर भैया अब हम एच रख देंगे, तो एच रखेंगे तो क्या आ जाएगा, ये तो इन्फानाइट आ जाएगा, ये भैया क्या आ जाएगा, इन्फानाइट आ जाएगा, और इस तरह से हमारा एल एच एल निकल के आया। अब जरा R H L, आ, सॉरी, आर एच डी को ध्यान से देखिए। आर एच डी आप कैसे निकालोगे, तो फार्मूला आपके पास आर एच डी के लिए भी है, h approaches zero f of one plus h minus में एफ ऑफ वन अपान में प्लस का एच, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या करोगे, h approaches zero f of one plus h, x की जगह पर आपकी बार वन प्लस एच रहेगा, ठीक है, और माइनस में एक्स यहाँ पर वन रहेगा अपान में एच। अब जरा देखिए, एक से जब ज्यादा वैल्यू होता है तो इसका वैल्यू वन ही आएगा, मैंने बताया था, तो इसका वैल्यू तो भैया आएगा वन, ठीक है। तो ध्यान से देखिए, लिमिट एच अप्रोचेज जीरो, इसका वैल्यू आया बाहर निकलेगा तो ये क्या निकलेगा, वन निकलेगा, और माइनस में ये भी निकलेगा वन अपान में एच, तो ऊपर हो गया जीरो बटे एच। भैया जीरो बटे एच क्या हो जाएगा, जीरो, जीरो को किसी से भी भाग करेंगे तो उसका वैल्यू जीरो। तो देख रहे हैं एल एच डी आपका क्या आया, इन्फानाइट, आर एच डी क्या आया, जीरो। इसका मतलब क्या हुआ, L H D is not equal to R H D, इसलिए यह फंक्शन सॉरी कंटिन्यूस नहीं, डिफरेंशिएबल नहीं है। मतलब x इक्वल टू वन पर यह फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं है, और x इक्वल टू टू पर आप इसी प्रकार से चेक करेंगे और सिद्ध करके दिखाएंगे कि यहां पर भी ये डिफरेंशिएबल नहीं है। मेरे ख्याल से आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी, बहुत आसान तरीके से मैंने समझाने का प्रयास किया है। अगर कुछ भी आपको समझ में नहीं आया है तो कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें बता दीजिएगा, मैं ज़रूर प्रयास करूंगा आपको दोबारा से समझाने का, ठीक है। साथ ही साथ में अगर थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है तो आप एक काम करेंगे, दोबारा से इस वीडियो को देख लीजिए, जिससे आपकी प्रॉब्लम मेरे ख्याल से समाप्त हो जानी चाहिए, ठीक है। आज की क्लास में इतना ही रखेंगे, लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक कर दो, एक प्यारा सा कमेंट छोड़िए और अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को ज़रूर शेयर करिए, जिससे वो भी आएँ और यहाँ पर अच्छे से तैयारी कर सके मैथमेटिक्स की। ये मेरा वादा है आपसे कि मैं आपकी मैथमेटिक्स की तैयारी बहुत अच्छे से कराने वाला हूँ, ठीक है। तो चलो आज की क्लास में इतना ही, अगली क्लास में हम अगली एक्सरसाइज के साथ में मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, अपनी पढ़ाई करते रहिए।